नमस्कार, बहुत स्वागत आपका इस बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ अवंतिका श्रीवास्तव। रुख करेंगे आज की तमाम बड़ी खबरों का और सबसे पहले खबर जम्मू कश्मीर से, जहां कटरा के पास पुल से एक बस नीचे गिर गई है। बस हादसे में 10 लोगों की जान जा चुकी है। यूपी से वैष्णो देवी की ओर ये बस जा रही थी। बस में 75 यात्री सवार थे। 60 से ज्यादा लोगों को बचाया गया, लेकिन दुखद बात यह कि 10 लोगों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। तस्वीरें देखिए क्षतिग्रस्त बस की। उत्तर प्रदेश से जम्मू कश्मीर की ओर मां वैष्णो देवी की यात्रा पर सभी श्रद्धालु निकले थे, लेकिन उसी दौरान घाटी पर से ये बस नीचे जा गिरी। कटरा के पास ये पुल है जिसपे ये बस गिरी है। बस हादसे में 10 लोगों की मौत हो चुकी है। यूपी से वैष्णो देवी की ओर जाते हुए ये बस दुर्घटनाग्रस्त हुई। 75 यात्री कुल सवार थे। 60 से ज्यादा लोगों को फौरन बचा लिया गया। रेस्क्यू ऑपरेशन यहां पर फौरन शुरू किया गया, लेकिन दुखद खबर यह है कि 10 लोगों की जान जा चुकी है। तो ये घटनास्थल की तस्वीरें आप देखिए, कितनी बुरी तरह से बस क्षतिग्रस्त हुई है। रेस्क्यू ऑपरेशन में भी खासी मशक्कत करनी पड़ी टीमों को। 75 करीब यात्री इस पर सवार थे और साथ ही साथ 60 लोगों को सुरक्षित बाहर निकाला गया। ये एक बड़ी सफलता भी, लेकिन 10 लोगों की जान इस दुर्घटना में चली गई, उन्हें बचाया नहीं जा सका। गंभीर सड़क दुर्घटना कटरा के पास पुल से नीचे गिरी थी।
आप बस में ही थे?
हाँ जी।
कहाँ से आ रहे थे आप?
ये अमृतसर से आ रहा।
अमृतसर से। तो कहाँ जा रहे थे?
हाँ जी। वैसे कटरा।
अच्छा, कटरा वैष्णो देवी जा रहे थे।
हाँ जी।
तो कितने लोग थे बस में?
60 से ऊपर हुआ, 75 हुआ।
कितना?
हाँ जी।
75 लोग थे। अच्छा, तो कितने बजे हुआ और क्या हुआ यहाँ?
ये अभी नहीं पता चला।
अच्छा, आप मतलब सो रहे थे?
हाँ जी। हाँ।
तो तकरीबन कितने बजे का टाइम था जब ये?
ये 5:30 बजे।
हैं, 5 बजे।
5:30। हाँ जी।
अच्छा, तो अचानक से क्या लगा आपको? आवाज़ आई और गिर गया?
नहीं पता नहीं, उछल गया ना गाड़ी से, उछल गया ना तब पता चला, धक्का लग गया मेरी।
हाँ। अच्छा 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 अच्छा, वैष्णो देवी।
वैष्णो माता दर्शन करना है।
तो क्या हुआ आपको कुछ याद है क्या हुआ उसमें?
कुछ नहीं पता चल रहा था, हम सब तो सोए हुए थे, थोड़ा सुबह के टाइम था, सोए हुए थे, पता नहीं चला कि डायरेक्ट और ये सब हुआ है।
अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा, तो बस एकदम से ऐसे उलट गई?
ये तो हमको भी पता नहीं कि कैसे उल्टा क्या हुआ।
अच्छा अच्छा,
सीधे देखें ये सब करीब करीब 70-75 आदमी थे।
तो कितने लोग थे? अच्छा, 70-75 थे। तो उनको फिर अब ले गए हैं यहाँ इंजर्ड जितने हॉस्पिटल ले गए सब?
हॉस्पिटल ले जा रहे हैं, बहुत सारे लोग गए हैं और।
अच्छा, अभी ले।
चलिए और ज्यादा जानकारी इस दुर्घटना पर हम लेंगे। हमारे सहयोगी कोमल हमारे साथ जुड़ चुके हैं। कोमल, अब किस वजह से हुई दुर्घटना, क्या स्थिति फिलहाल घटनास्थल पर?
देखिए, अक्सर इस तरह के जो हाईवे पर हादसे होते हैं ये नींद की झपकी लगने की वजह से होता है। तो जिस तरह से यात्री ने भी बताया कि अचानक से जो गाड़ी है उसने नियंत्रण ड्राइवर ने खो दिया, तो सब ड्राइवर जो यात्री थे वो डर के उन्होंने चिल्लाना चीखना शुरू कर दिया और ऐसे में ही गाड़ी का नियंत्रण खोने से ही ये जो गहरी खाई में गाड़ी जो गिरी है और ये ब्रिज है, आपने देखा होगा तस्वीरों में कि किस तरीके से एक इतना मतलब जो हाईवे है वहां की जो साइड से पिलर्स बने हुए हैं वो भी डैमेज हुए हैं, उसको डैमेज करते हुए गाड़ी जो है वो खाई में गिरी है। ये बड़ा दुखद हादसा है और बड़ा हादसा है ये, जिसमें वैष्णो देवी की यात्रा करने के लिए, माता के दर्शनों के लिए यात्री जा रहे थे और ऐसे में 10 लोगों की जान का जाना एक बेहद दुखद और बड़ा हादसा है अवंतिका। और ऐसे में ये देखिए, ये बड़ी बार ऐसा हुआ है कि रात की जो ड्राइविंग है और इस तरह से ज्यादातर जो हादसे होते हैं, या तो गाड़ी की ब्रेक फेल हो जाती है या फिर इस तरह के नींद की झपकी। तो यहाँ पर ये यात्रियों से जो बात हुई है, यहाँ पर यही अंदाजा लगाया जा रहा है कि ड्राइवर को झप्पी लगी है नींद की, जिसकी वजह से नियंत्रण खो दिया है उसने और गाड़ी जो है वो खाई में गिर गई।
जी
जी
कोमल, ये भी जानकारी चाहेंगे कि 70 से ज्यादा यात्री इसमें सवार थे, ये जानकारी सामने आई है। अब ये भी क्या पता लग पाया कि कुल 10 लोगों की मौत और क्या अन्य लोग अभी भी लापता हैं?
देखिए, चार लोगों की तो जो अभी तक खबर आई है कि इनमें जो 4 लोग थे वो बेहद गंभीर रूप से घायल थे, गंभीर हैं, जिनको जम्मू के राजकीय मेडिकल कॉलेज में जो है दाखिल कराया गया है। और 75 लोग टोटल सवार थे इस गाड़ी में, ड्राइवर कंडक्टर के साथ 75 लोग सवार थे गाड़ी में, जिसमें 10 से 12 बच्चे भी थे, क्योंकि इस पूरी गाड़ी जो थी वो परिवार वाली थी और सारे जो परिवार है वो वैष्णो देवी के लिए जा रहे थे। तो ऐसे में जो अभी जो हमें लेटेस्ट अपडेट मिली है कि इसमें 4 लोगों की जो है वो हालत गंभीर है और अभी भी कुछ बॉडीज, कुछ शव जो है वो बस में होने की आशंका बताई जा रही है, क्योंकि बस उल्टी है और सेना को बेहद मशक्कत करनी पड़ रही है उनको बॉडीज को निकालने में। क्रेन आएगी कुछ देर में, गाड़ी को बस को हटाएगी, फिर और पता चल पाएगा कि और भी क्या शव उसमें है। जी
निश्चित तौर पर। और कोमल, जिस तरह की तस्वीरें घटनास्थल से सामने आई, हम देख पा रहे हैं कितनी बुरी तरह से बस क्षतिग्रस्त हुई है। ड्राइवर की हालत के बारे में अभी तक कोई अपडेट, क्या उसकी तरफ से कुछ बताया गया इस दुर्घटना को लेकर?
जी बिल्कुल, अभी ये अपडेट नहीं आई है क्योंकि चूंकि 75 लोगों को जिस तरह से वहां से गाड़ी में गिरे हैं और किस तरीके से आपने देखा विजुअल्स में कि कैसे सेना के जवान उनको निकाल रहे हैं, तो ऐसे में भी ये भी पता नहीं चल पाया कि उन सभी घायलों और शवों के बीच ड्राइवर कौन सा था। तो इन सब की जांच चल रही है, पुलिस थोड़ी देर में हमें ये अपडेट मिल जाएगी कि ड्राइवर और कंडक्टर की हालत कैसी है, क्योंकि जाहिर सी बात है जिस तरीके से दाईं तरफ गाड़ी गिरी है, हो सकता है कि ड्राइवर के बचने की भी आशंका यहाँ नहीं दिख रही है, क्योंकि उसी साइड वो गाड़ी जो है वो गिरी है। तो जिस तरीके से गाड़ी उल्टी हुई है, ये बहुत कृपा है माता रानी की कि इतना बड़े हादसे में भी 60 से 62 लोगों की जान जो है वो बचाई गई है। ये बहुत बड़ा हादसा था, ऐसे में इतने लोगों की जान भी बची है। सेना और पुलिस जो है वो रेस्क्यू टीम जो है वहां पर पहुंची हुई है और लगातार वहां पर सभी को निकालने की कोशिश कर रही है कि और भी कुछ लोग तो बीच में नहीं है, क्योंकि बच्चे 10 से 12 भी सवार थे। तो ऐसे में बच्चों की भी जानकारी अभी आ रही है हमारे पास कि क्या 10 लोगों में कोई बच्चा तो नहीं मरा है। जी अवंतिका।
कोमल, यात्रियों के बारे में भी जानकारी दीजिएगा। बताया जा रहा है कि अमृतसर से बस आ रही थी, उत्तर प्रदेश के भी कुछ यात्री इसमें सवार थे।
देखिए, ज्यादातर उत्तर प्रदेश के लोग इसमें सवार थे और अभी जो गाड़ी का पिन पॉइंट था, अभी लास्ट जो गाड़ी वहां से अमृतसर से आ रही थी और अमृतसर से गाड़ी वैष्णो देवी जा रही थी। जाहिर सी बात है कि रात को बस निकली होगी, 4 से 5 घंटे यहाँ पर पहुंचने में लगते हैं, तो देर रात गाड़ी वहां से निकली होगी कि सुबह वो कटरा पहुंचेगी तो वहां से वो वैष्णो देवी के दर्शन करेंगे। ऐसे में जिस तरह की सिचुएशन जो वाइट जो वहां पे यात्रियों की हमारे पास आई है, वो यूपी का ही रहने वाला है, लेकिन वो खुद इतना अपसेट, उससे परेशान हो गया था, खुद भी घायल था, हालांकि उसके कपड़े भी खून से लथपथ थे, फिर भी उसने मीडिया को जानकारी दी है कि कैसे बस खाई में गिरी है, कितने लोग मारे गए हैं उसमें। तो ये बेहद बड़ा हादसा हुआ है, बेहद दुखद हादसा हुआ है। और ऐसे में आपको बता दें कि ठीक आज से 8 दिन पहले, आज ही के दिन मंगलवार के दिन एक बड़ा हादसा हुआ था और इसी रोड पे हादसा हुआ था और कुछ लोग जो है उसमें कुछ लोगों की जानें गई थी, वो भी बस जो है वैष्णो देवी ही जा रही थी। और आज एक हफ्ते के बाद ठीक मंगलवार के दिन ही सेम दूसरा हादसा होता है। ये बेहद दुखद हादसा है। जा तो रहे थे माता वैष्णो देवी के दर्शन करने, लेकिन नहीं पता था कि दर्शन किए बिना ही उनकी मौत हो जाएगी। जी
निश्चित तौर पर कोमल, काफी कठिन परिस्थितियां रही होंगी, ये हम अंदाजा लगा पा रहे हैं इन तस्वीरों के जरिए। और जिस तरह से आप भी जिक्र करें कि पहले भी इस तरह के हादसे इसी मार्ग पर होते रहे हैं। अब इस मार्ग को लेकर, इस क्षेत्र को लेकर अक्सर ये कहा जाता है कि दुर्घटना होना यहाँ पर आम बात होती है, क्योंकि ऊंचाई है, चढ़ाई है। अब और क्या कुछ जानकारी इस मार्ग को लेकर, साथ ही साथ क्या हादसे अक्सर इस मार्ग पर होते रहते हैं?
बिल्कुल अवंतिका, ये बहुत रोड तो जिगजैग वाला एक्चुअली पहाड़ी एरिया है और अभी ये कुछ नए हाईवे ही बने थे जहां पर कुछ पहाड़ियों को काटकर जिगजैग रोड बनाया था। तो ऐसे में जो जिगजैग रोड है, इसमें बस में इतनी हाई लोडेड बस जो होती है, ओवरलोडेड बसेज होती हैं, उनका वहां से बहुत संजीदगी से, बहुत तरीके से वहां से ड्राइव करनी पड़ती है, क्योंकि जिगजैग वाला रोड है, ऊंचाई है और ढलान भी है। ऐसे में कुछ सुबह सुबह सेना की गाड़ियां भी वहां से गुजर रही होती है, ट्रक्स वहां से श्रीनगर के लिए जा रहे होते हैं। तो कैसी स्थिति रही होगी कि उसने गाड़ी का नियंत्रण खो दिया, ब्रेक नहीं लगी और गाड़ी को, अपनी सवारियों को तो बचाते बचाते ही गाड़ी गिरी होगी, क्योंकि ड्राइवर कभी नहीं चाहेगा कि वो जिन सवारियों की जिम्मेदारी लेकर जा रहा है तो वो बस जो है वो खाई में गिरे।
बिल्कुल।
लेकिन उसने तो पूरी कोशिश जरूर की होगी बचाने की, लेकिन वो नहीं बचा पाया क्योंकि रोड भी जिगजैग है, ऊंचाई और ढलान वाला रोड था। ऐसे में पता नहीं क्या उसके मन में आया होगा गाड़ी चलाते चलाते। ये तो साफ गाड़ी गिरी जो तस्वीरें हैं उसी में दिख रहा है कि उसने बचाने की बेहद कोशिश की होगी, लेकिन फिर भी जाहिर सी बात है वो ब्रिज था जहां से गाड़ी गिरी है। हो सकता है बस की ब्रेक भी फेल हुई हो, क्योंकि जिगजैग वाले रोड में साइड में पहाड़ों को काट के ये नया रोड बना है, तो हो सकता है ऐसी सिचुएशन में उसको नहीं समझ में आया हो कि कैसे सवारियों को बचाना, लेकिन फिर भी ब्रिज के साथ उसने गाड़ी को टक्कर मार के या ब्रेक लगाने की, रोकने की कोशिश की होगी। लेकिन ऐसे में जब बस जो खाई में गिरी है, बेहद दुखद हादसा है अवंतिका।
बिल्कुल, निश्चित तौर पर बेहद दुखद हादसा कोमल,
ये एक हफ्ते में 2 हादसों का होना बेहद दुखद है, एक हफ्ते में 2 हादसे।
निश्चित तौर पर ये तस्वीरों के जरिए भी हम अंदाजा लगा सकते हैं। बहुत शुक्रिया आपका कोमल इस पूरी जानकारी के लिए। तो आप देख रहे हैं गंभीर सड़क हादसा जम्मू कश्मीर में। आगे बढ़ते हैं भोपाल से अगली बड़ी खबर, जहां राजस्थान।